फ्रेंड्स, मेरा नाम rakeshraman है। मैं एक जर्नलिस्ट और सोशल एक्टिविस्ट हूँ। मैं अपनी आजकल ग्लोबल न्यूज़ साइट्स चलाता हूँ और एक RMN foundation, RMN stands for Raman Media Network, इससे रिलेटेड एक RMN फाउंडेशन जो एनजीओ है वो चलाता हूँ, जिसमें मैं बहुत ज़्यादा सोशल एक्टिविस्ट का काम करता हूँ, यानी कि सोशल वर्क करता हूँ, बच्चों की पढ़ाई के लिए काम करता हूँ और करप्शन के ख़िलाफ़ काम करता हूँ और एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन का काम करता हूँ। आज मैं आपके साथ एक कंपनी है जिसका नाम है कॉपीट्रैक। जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उनमें से कई लोगों को पता होगा कि कॉपीट्रैक क्या है। कॉपीट्रैक एक जर्मनी में कंपनी है जो आजकल लोगों को पूरे वर्ल्ड में जो इंटिमिडेटिंग यानी कि थ्रेटनिंग मेल्स भेजती है, Emails भेजती है उनको धमकाने के लिए कि उन्होंने कॉपीट्रैक के क्लाइंट की कुछ Images, फोटोग्राफ्स अपनी साइट्स के ऊपर यूज़ की हैं। तो वो कॉपीट्रैक सडनली ये Emails भेजकर उन लोगों से जिन्होंने रीयूज़ की हैं Images, उनसे यूरोज़ में मीन्स बहुत ज़्यादा पैसा डिमांड करना शुरू कर देता है कि मुझे आप पैसे दीजिए क्योंकि आपने हमारे क्लाइंट की कुछ Images अपनी साइट के ऊपर रीयूज़ की हैं विदाउट परमिशन। तो अब ये Copyright Laws के अंडर ये वाला केस आता है। तो मैं पहले ये बता देता हूँ आपको कि मैं Copyright Laws को पूरी तरह से रिस्पेक्ट करता हूँ। मैं कहता हूँ कि Copyright Laws को माना जाना चाहिए और किसी की भी जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है उसको ऐसे बिना परमिशन के या बिना लीगल प्रोसेस के उसको आपको रीयूज़ नहीं करना चाहिए। तो लेकिन ये कॉपीट्रैक का केस जो है ये स्लाइटली डिफरेंट है। तो मैं आपको बताता हूँ कि मेरे को पूरे वर्ल्ड से आजकल पिछले दो साल से करीब पूरे Emails आ रही हैं, व्हाट्सएप मैसेजेस आ रही हैं, फ़ोन कॉल्स आ रही हैं कि मैं उन लोगों की जो विक्टिम्स हैं कॉपीट्रैक के उनकी हेल्प करूं। तो मेरे पास क्यों ये मेल्स और व्हाट्सएप मैसेजेस या फ़ोन कॉल्स आ रही हैं? वो इसलिए कि मैं भी I was also a victim of Copytrack. तो मैंने, मेरे को भी तीन केसेस में 2022, 2023, 2024 में इसी तरह से कॉपीट्रैक की ये जो थ्रेटनिंग मेल्स हैं ये आ चुकी हैं और उन्होंने कॉपीट्रैक ने मेरे से काफ़ी पैसा यूरोज़ में मांगा है। तो मैंने क्या किया कि instead of paying the money to Copytrack, मैंने उनको पैसा देने की बजाय मैंने क्या किया कि मैंने बर्लिन पुलिस, जहाँ पर कॉपी ट्रैक का हेड ऑफिस जो वो लिखते हैं, पता नहीं ऑफिस है भी है कि नहीं उनका मेरे को नहीं पता, लेकिन जो उनका रिकॉर्ड्स में ये ऑफिस है वहाँ पर मैंने ये बर्लिन पुलिस में रिपोर्ट किया, इनका कंप्लेंट, कॉम्प्रिहेंसिव कंप्लेंट, उसके लिंक्स नीचे छोड़ूंगा इस वीडियो के, आप उसको देख सकते हैं। कॉम्प्रिहेंसिव कंप्लेंट्स मैंने बर्लिन पुलिस को और other international law enforcement agencies को भेजी कि Copytrack is running an extortion, cyber extortion racket, के कॉपी ट्रैक जो है ये लोगों से पैसा ऐंठने के लिए ये वाला एक बहुत बड़ा क्रिमिनल एंटरप्राइज वर्ल्ड लेवल के ऊपर चला रहा है। तो उसके बाद 22 के बाद भी कॉपी ट्रैक ने मेरे को परस्यू करना बंद कर दिया, 23 के बाद भी, 24 के बाद भी। तो कॉपी ट्रैक क्या है कि उन्होंने फिर मेरे से पैसे नहीं मांगे। तो अब मेरे मैंने काफ़ी इसको फिर स्टडी किया तो मेरे को पता चला कि एक ये लगता है कि ये चीप कोई क्रॉलिंग टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं जिससे ये Images को सर्च करके उनको ऑटोमेटेड प्रोसेस के थ्रू एक टेम्पलेट बेस्ड ईमेल भेजते हैं लोगों को और उसमें उनसे यूरोज़ में पैसे मांगते हैं। अब जैसे इंडिया में मैं हिंदी में इसलिए बना रहा हूँ ये कि मेरे पास इंडिया से अभी बहुत केसेस आ रहे हैं आजकल, व्हाट्सएप पर भी, ईमेल के ऊपर भी। मैंने जो इससे कॉपी ट्रैक से रिलेटेड पहले वीडियोस बनाए हैं उनके नीचे कमेंट्स में भी। तो अब ये मैंने इसलिए हिंदी में बनाना शुरू किया है कि कुछ लोग जो इंडिया में रहते हैं हो सकता है वो इंग्लिश में ना समझ सकें, जो मैंने पहले वीडियोस इसके पिछले कुछ महीनों में बनाए हैं उनके भी लिंक नीचे छोड़ूंगा, तो इसलिए मैं इसको हिंदी में बना रहा हूँ। तो लोग मेरे से हेल्प मांगते हैं कि क्योंकि मैंने ये बर्लिन पुलिस में कॉपी ट्रैक की कंप्लेंट करके ये अपना केस सॉल्व करने की कोशिश कर की है, तो इसलिए लोग चाहते हैं कि मैं उनकी भी हेल्प करूं। तो लेकिन मेरे पास जो है, आप समझने की इसको कोशिश कीजिए, ये this is a kind of legal case. तो अब मेरे पास ऐसे एक सेंटेंस लोग लिख कर भेज देते हैं कि मैंने ये वहाँ से डाउनलोड करके यूज़ की, वहाँ पर फ्री डाउनलोड था, तो अब मैं इसका जो मैं पैसे दूँ या ना दूँ, तो इसका मेरे पास कोई जवाब नहीं है। तो आप इस चीज़ को बुरा ना मानिए, मैंने कई लोगों को मना भी किया है कि I can not reply like this. ये तो जैसे लॉयर के पास आप जाएं तो उसको पूरा केस समझाना पड़ता है, डॉक्यूमेंट्स क्या है वो देने पड़ते हैं, उसको साथ बैठकर इंटरेक्ट करके फिर केस को समझाकर और फिर देखना पड़ता है कि ये ठीक ट्रैक पर जा रहा है या नहीं। तो उसी तरह से ये इंडिविजुअल केसेस हैं। तो किसी ने किसी, मान लीजिए कैनवा से डाउनलोड की है, किसी ने किसी और जगह से डाउनलोड की है, वो समझते हैं कि ये फ्री है। तो मैं आपको थोड़ा सा एग्जांपल देता हूँ कि जैसे कैनवा है या ये विकीमीडिया है तो वहाँ पर लिखा होता है कि ये फ्री हैं, लेकिन वहाँ पर एट्रीब्यूशन होती है। आप उसमें देखिए जाकर, जैसे कैनवा में एक सर्कल में आई लिखा होगा, आई का मीन है मीन्स मीन्स मोर इन्फॉर्मेशन, उसको आपको क्लिक करके देखना पड़ेगा कि इसका लाइसेंस एट्रीब्यूशन क्या है, किस तरह से आपने फ्री यूज़ करना है इसको। तो ऐसे सीधा मैं जवाब किसी का नहीं दे सकता। तो इसलिए मैंने क्या किया है कि अब एक Copytrack विक्टिम सपोर्ट ग्रुप बनाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। तो मैंने एक ऑनलाइन फॉर्म बनाया, तो ये फॉर्म में मैं उनसे लोगों से उनकी इंफॉर्मेशन मांगता हूँ, फिर then I will hold an online meeting like this with those victims, और फिर उसको जो ऑनलाइन मीटिंग है और उनका केस है उसको अपनी साइट्स के ऊपर डालूंगा, जो मैं न्यूज़ साइट्स रन करता हूँ या जो फाउंडेशन की मेरी साइट है उसके ऊपर उनके यूट्यूब में डालकर इसको वीडियो को उसमें डालूंगा। उससे क्या होगा कि ये बाकी के और लोगों को भी इन केसेस से पता चलेगा। अदरवाइज मैं मान लीजिए व्हाट्सएप पर एक बंदे को जवाब दे देता हूँ, वैसे दस केसेस और हैं, दस को मेरे को इंडिविजुअल जवाब देना पड़ेगा, मेरे पास इतना टाइम नहीं है। मैं पंद्रह सोलह घंटे अपना सोशल वर्क और एडिटोरियल का काम करता हूँ, सो इसलिए it is very difficult for me to respond to individual queries. तो आप ये ऐसे मेरे साथ कुछ ना पूछिए। तो इसका जो विक्टिम सपोर्ट ग्रुप है, कॉपीट्रैक विक्टिम सपोर्ट ग्रुप, उसका भी लिंक इसके नीचे छोड़ूंगा और उसका वीडियो भी एक मैंने बनाया है, उसका लिंक आप देखिए और उसमें अपना ऑनलाइन फॉर्म कर भर के तब मेरे को व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज भेजिए कि you have filled in the online form, तभी मैं आपकी हेल्प उसमें कुछ कर पाऊँगा। तो अब मैं थोड़ा सा आपको इस केस के बारे में और बताने की कोशिश करता हूँ कि ये जो है, जैसे मैंने कहा कि आई रिस्पेक्ट Copyright Laws, तो मैं नहीं चाहता कि किसी की इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को आप ऐसे बिना पैसे दिए यूज़ करें। लेकिन इसमें क्या है कि एक फेयर यूज़ पॉलिसी होती है। फेयर यूज़ पॉलिसी मीन्स उसके ऊपर Copyright Laws are not applicable, उनके ऊपर नहीं लागू होते। फेयर यूज़ पॉलिसी क्या है, जैसे एडिटोरियल सर्विसेज हैं, एडिटोरियल जैसे मैं न्यूज़ साइट चलाता हूँ, तो यही मैंने एक मेन आर्गूमेंट अपने कंप्लेंट्स में यही दिया कि मैं तो एक established, I am a government's national award winning journalist, तो मैं अपना ये जो न्यूज़ का काम करता हूँ, ये मैं I am trying to create a public good, जो लोगों को इन्फॉर्मेशन चाहिए उनको मैं देता हूँ फ्री ऑफ चार्ज। तो ये फ्री फेयर यूज़ है। तो फेयर यूज़ जब हो, होता है किसी भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का, तो उसके ऊपर Copyright Laws लागू नहीं होते। तो इसी तरह मान लीजिए आप कोई और रिसर्च सर्विसेज कर रहे हैं for the welfare of the society, तो उसमें भी ये Copyright Laws नहीं होंगे। तो अब ये फेयर यूज जो पॉलिसी है, मान लीजिए आप कोई ई कॉमर्स की साइट चला रहे हैं या कोई मान लीजिए रियल एस्टेट में प्रॉपर्टी का लेन देन की साइट चला रहे हैं, उसके ऊपर नहीं है लागू होगा फेयर यूज़। तो आपको उसका you are not suppose to reuse those images.
तो उनको नहीं आप रीयूज़ कर सकते। तो लेकिन इसमें क्या है कि अगर कोई रीयूज़ करता भी है तो कॉपी ट्रैक अगर कोई क्लाइंट है, पहले तो कॉपी ट्रैक को ये प्रूव करना पड़ेगा विद सम साइन डॉक्यूमेंट्स कि ये उनका क्लाइंट है, जिसका ये ओरिजिनल कॉपीराइट होल्डर है उस, उन Images का। ये प्रूव नहीं करता कभी भी कॉपी ट्रैक। ये कॉपी ट्रैक जो जिन्होंने रीयूज़ किया उनके ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी डालता कि आप प्रूव कीजिए कि आपने विदाउट लाइसेंस ये पिक्चर नहीं यूज़ की। तो उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी डालने के बजाय प्रोसेस क्या, लीगल प्रोसेस ये है कि कॉपी ट्रैक को पहले एक सीज एंड डिसिस्ट नोटिस होता है, वो भेजना होता है। Cease and desist is a kind of warning कि आपने ऐसे मेरे क्लाइंट की, क्लाइंट को पहले प्रूव करना पड़ेगा उसको कि ये उसी का क्लाइंट है विद सम साइन डॉक्यूमेंट्स, और उसके क्लाइंट ने उसको कहा है कि on that client's behalf he can approach different reusers of that those images. तो ये नहीं प्रूव करता वो। तो ये एक उसमें लीगल प्रोसेस में ये एक जैसे major flaw in Copytrack's demands from people. तो दूसरा जो है कि ये जो cease and desist, cease and desist notice उसको इशू करना पड़ेगा जिसने रीयूज़ किया, उसको एक वार्निंग देनी पड़ेगी कि आपने ऐसे मेरे क्लाइंट की Images यूज़ किए हैं, इनको आप डिलीट कीजिए। और फिर इसको अगर आप एक हफ्ते में डिलीट नहीं करते then we will pursue this case in the courts. तो वो उनको फिर कोर्ट्स में लेकर जा सकते हैं। लेकिन ऐसे सीधा पैसे मांगना जो है वो बिल्कुल गलत है, ये नेचुरल जस्टिस के खिलाफ है जो कॉपी ट्रैक काम कर रहा है। ये सारे लॉजिक्स मैंने अपनी कंप्लेंट जो बर्लिन पुलिस और अदर अथॉरिटीज़ को भेजी है उसमें लिखे हैं ये सारे लॉजिक्स। तो आप इनको समझने की कोशिश कीजिए। और कई लोग मेरे को लिखते हैं या बताते हैं कि उन्होंने जब उनका कॉपी ट्रैक की डिमांड आई तो उन्होंने अपनी साइड से वो इमेज रिमूव कर दी। रिमूव करने से कुछ नहीं होता, वो तो उनके पास रिकॉर्ड है कि you have use this image. तो आप चोरी करके चोरी का सामान छुपा देंगे अगर, तो उससे आपकी जो थेफ्ट का केस है वो ख़त्म नहीं होता है। तो इसलिए आप इसको समझिए, रिमूव करने से कुछ नहीं होता। अदरवाइज भी जो इंटरनेट के आर्काइव्स हैं उसमें आपका रिकॉर्ड रहता है कि आपने ये रीयूज़ की है, तो इसको डिलीट करने से कुछ नहीं होता। तो आप इसको केस को समझिए। और ये वीडियो लंबा हो रहा है, मैं इसको और नहीं बढ़ाना चाहता। मैं depending on the cases that I get, तो उसके बेसिस पर मैं एक कलेक्टिव वीडियो सब्सिक्वेंटली बना सकता हूँ। तो आप आज के वीडियो में मैंने थोड़ा सा आपको इतना समझाना था। और आपने अगर अपने केस के बारे में समझना है तो एक तो जो Copytrack विक्टिम सपोर्ट ग्रुप मैंने बनाया उसमें अपना फॉर्म आपको भरना पड़ेगा, only then I can contact you. और दूसरा जो है, अगर आपने अपने आप समझना है कि कॉपी ट्रैक वाला केस क्या है, तो मैंने काफ़ी आर्टिकल्स लिखे हैं। मेरे को लोग क्यों कांटेक्ट करते हैं from all over the world, हर तरह के लोग। कई लोगों ने मेरे को ये भी कहा कि हमने पैसे दे दिए हैं उनको या दे रहे हैं।
तो क्यों मेरे को कांटेक्ट कर रहे हैं लोग? क्योंकि गूगल सर्च में मेरा जो कॉपी ट्रैक के अगेंस्ट मैं काम कर रहा हूँ वो बहुत ऊपर आता है और मेरे को लोग मेरे आर्टिकल्स को काफ़ी लोग कोट करते हैं पूरे वर्ल्ड में कि मैं ये कॉपी ट्रैक के अगेंस्ट ये काम कर रहा हूँ, अगेंस्ट कॉपी ट्रैक्स क्राइम्स, तो ये मैं काम कर रहा हूँ। इसलिए सर्च में ढूंढ कर और यूट्यूब के ऊपर ढूंढ कर लोग मेरे को कांटेक्ट करते हैं। तो इसलिए आपने अगर अपना केस के बारे में समझना है तो आप उनको पढ़िए, हो सकता है उसी में से आपको अपना सोल्यूशन मिल जाए जो मैंने लिखा हुआ और वीडियोस बनाए हुए हैं। तो उनके लिंक्स जो हैं नीचे होंगे इसके वीडियो के, उनको देखिए और अपने केस के बारे में खुद समझने की कोशिश कीजिए। अगर आपका नहीं समझ आती then you contact me through that form, online form which I have created under the Copytrack विक्टिम सपोर्ट group feature, जो उसका लिंक नीचे इसके छोड़ूंगा। तो आज के वीडियो में मैंने इतना ही कहना था और मैं इसको हिंदी में बना रहा हूँ क्योंकि आजकल मेरे पास इंडिया से बहुत से केसेस आ रहे हैं इससे रिलेटेड कि मैं उनकी हेल्प करूँ, तो इसलिए मैंने ये आज वीडियो बनाया। इसका आप इसको वीडियो को शेयर कीजिए लोगों के साथ और, और ये जो लिंक्स हैं इसके नीचे उनको थॉरली स्टडी कीजिए। So thanks for watching.